हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। उसी के साथ साथ एक दूसरा चैनल भी है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, इसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, कल के दिन की अगर मैं बात करूं तो एक बहुत ही बड़ा इवेंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एक और हम लोगों को यहाँ पे केस कल के दिन यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। मैं कोई यहाँ पे जेट एयरवेज के केस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई स्पाइस जेट के केस की बात यहाँ पे नहीं करने वाला हूँ। एक पुराना ही केस है, बट अभी वो इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बन चुका है, मतलब ये वीडियो सुनते सुनते भी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन भी हो सकता है। इतने सारे चीज़ें, मतलब यहाँ से वहाँ चीज़ें हम लोग को घूमती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ईजी वे में यहाँ पे समझ में आए। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहीं पे जो इम्पोर्टेंट, मतलब बोलते हैं ना, एक ग्राफिकल वे से थोड़ा बहुत आप लोगों को यहाँ पे चीज़ों का एक अंडरस्टैंडिंग दे दूंगा कि यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें चल रही है। एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स भी रीड करेंगे, जो हेडलाइंस है उसको रीड करेंगे तो आपको एक ओवरव्यू भी मिलने के साथ-साथ कंप्लीट नॉलेज भी यहाँ पे मिल जाएगा। अगर मैं डायरेक्टली आर्टिकल के ऊपर जंप करूँगा तो शायद से आपको इतना बेटर वे में समझ में नहीं आएगा। तो वीडियो के शुरुआत में मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, थोड़ा सा इसमें आपको कॉन्सेंट्रेशन का ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहेगा। बीच में भी अगर आपकी लिंक टूट गई तो आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा कि मैं आगे क्या बोलने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले कि एक केस किससे रिलेटेड है और इसका जो फैसला है दोस्तों कल के रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो आखिरी टाइम तो यहाँ पे दिया गया है, अभी देख लेते हैं डेट एक्सटेंड होती है या नहीं होती है। तो केस किससे रिलेटेड है, तो दोस्तों केस है यहाँ पे फ्यूचर रिटेल से रिलेटेड है। यस, बिग बाजार तो आप लोगों ने सुना ही होगा। सो फ्यूचर रिटेल का केस सर वो Amazon, Reliance retail, future retail, हाँ उसी से रिलेटेड है, बट आपको पूरा डिटेल में अभी आप लोगों को बताऊंगा कि क्या यहाँ पे गड़बड़ी चल रही है। सो दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि फ्यूचर रिटेल, ठीक है, इन्होंने क्या किया था, बैंक से पैसा उठाया था, ठीक है, लोन लेते हैं हम लोग बेसिकली, और लोन लेते तो आपका काम है कि लोन रिपे भी करना चाहिए, तो वो रिपे नहीं कर पा रहे थे। आपको पता है फ्यूचर रिटेल, फ्यूचर ग्रुप की हालत ख़राब है। सो दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ कि 5000 करोड़ उन्होंने उठाया था, मतलब टोटल अगर हम लोग बात करें तो 3500 करोड़ से रिलेटेड शुरुआत करें तो 5000 करोड़ टोटल पेमेंट यहाँ पे बनता था। तो बेसिकली कितना इनको पे करना था, 3500 करोड़ फ्यूचर रिटेल को अभी पे करना था, बैंक्स को कितना, 3500 करोड़। तो कौन सी तारीख पे, तो दोस्तों वो तारीख थी 31 दिसंबर 2021। यस, मैंने सही लिखा है 2021। सो अभी ये तारीख तो एक्सपायर हो चुकी है। सो दोस्तों एक्स्ट्रा और 30 दिन का ग्रेस पीरियड उनको मिला है, मतलब 31 जनवरी 2022, मतलब कल के दिन की बात हो रही है दोस्तों, 30 दिन एक्स्ट्रा मिल गया उनको। तो 30 दिन एक्स्ट्रा किसके लिए मिला कि यहाँ पे आपको साढ़े तीन हज़ार करोड़ यहाँ पे पे करना था, किसको, बैंक्स को पे करना था, तो कल पे कर दीजिए करके। तो इससे रिलेटेड क्या कल फ्यूचर रिटेल क्या बैंक्स को साढ़े तीन हज़ार करोड़ पे करेगा, तो ये सबसे पहला मुद्दा यहाँ पे रहने वाला है। तो दोस्तों फ्यूचर रिटेल ने तो साफ-साफ यहाँ पे कह दिया है, देखिए हमारे पास तो क्या है, पैसा तो है नहीं, पैसा होता तो हम लोग ऑलरेडी पे कर चुके होते। तो हमारा जो पूरा फ्यूचर है, फ्यूचर रिटेल का ही, फ्यूचर ग्रुप का ही पूरा फ्यूचर है, वो एक ही चीज़ के ऊपर डिपेंड है, एंड वो है रिलायंस रिटेल के साथ जो उनकी डील है उसके ऊपर ही। आप लोगों को पता है वो डील लगभग लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ की डील है, जहाँ पे फ्यूचर रिटेल की अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे असेट्स रिलायंस रिटेल को यहाँ पे बेचे जाने वाले पच्चीस हज़ार करोड़ की इतनी बड़ी मेगा डील है। एंड इससे से ही सारी चीज़ें प्लान की गई थी कि बैंक्स को जितना पेमेंट था वो हम लोग पेमेंट करेंगे। पच्चीस हज़ार करोड़ से पच्चीस हज़ार लोगों की जॉब बचने वाली थी। फ्यूचर ग्रुप भी जिंदा यहाँ पे रहेगा, कोई जॉब लॉस यहाँ पे नहीं होगा। जितने लोगों के पेमेंट्स थे वो भी सारे हम लोग पे, पे करने वाले थे एंड फ्यूचर ग्रुप भी कुछ डूबेगा नहीं। तो ये सारा प्लान हम लोगों ने करके रखा था, बट बाद में प्रॉब्लम कहाँ पे आ गया आप सभी लोगों को पता है। बाद में एंट्री हो गई अमेजॉन की, एंड अमेजॉन ने यहाँ पे जो हमारी डील थी रिलायंस रिटेल के साथ उसको रोक दिया गया। एंड वो भी अभी जो डील उन्होंने रोकी है वो भी इलीगली वे से यहाँ पे चीज़ों को रोक दिया गया है। ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो लेटेस्ट करंट प्रॉब्लम क्या चल रहा है अभी मैं उसके ऊपर अभी आना चाहूँगा। सो दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या पता है, बैंक्स को जो साढ़े तीन हज़ार करोड़ देना था बाकी, उसका ड्यू डेट क्या है, कल है। अगर कल तक बैंक्स को पैसा यहाँ पे नहीं मिला तो बैंक्स को यहाँ पे यही लोन को एनपीए घोषित करना पड़ेगा, non performing asset, non performing loan उनको बुक्स ऑफ अकाउंट में दिखाना पड़ेगा। एंड अगर साढ़े तीन हज़ार करोड़ का इतना बड़ा अमाउंट अगर रिकॉर्ड होता है एज ए एनपीए, तो आपको पता ही है कि आने वाले नंबर्स कितने ख़राब यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं जिन भी बैंक्स ने इनको यहाँ पे पैसा दिया था। ऑलरेडी आप लोग देख रहे हो कि बैंक्स में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं जा रहा है, इवन दो उनके नंबर अच्छे, एंड इस तरीके से इतने बड़े बड़े एनपीएस अगर रिकॉर्ड होने लग गए तो फिर और भी दिक्कत यहाँ पे हो जाएगी। सो दोस्तों सबसे वर्स्ट पार्ट यही है कि कल के दिन के हिसाब से अगर पैसा यहाँ पे नहीं मिला तो बैंक्स यहाँ पे क्या करेगा, इसको एनपीए घोषित यहाँ पे कर सकता है। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये यहाँ पे फ्यूचर रिटेल को क्या करेगा, इंसॉल्वेंट करने की यहाँ पे बात कर, इंसॉल्वेंसी के लिए फाइल भी यहाँ पे करेगा कि चलो ये कंपनी को बंद कर दो, ये तो टाइम पे कुछ पैसा दे नहीं रहे, same just like a SpiceJet कि बंद कर दो, ये हमारा पैसा तो दे नहीं रहे। तो दोस्तों इससे रिलेटेड बहुत सारी गड़बड़े हम लोग को देखने को मिल रही है। अब ये इंसॉल्वेंसी की जो नोटिस है ना, उसके against future retail supreme court में गया है। सुप्रीम कोर्ट में क्यों गया है, क्योंकि यहाँ पे फ्यूचर रिटेल कहता है देखिए हमारा कोई मकसद नहीं है कि ये पैसा इनका डूबे करके, बट हम लोग भी फंसे हुए हैं दूसरे केस में, रिलायंस रिटेल आप सब लोगों को यहाँ पे पता है। एंड यही इसी चीज़ के लिए यहाँ पे अभी कल के दिन की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत बड़ी सुनवाई होने वाली है।
कि यहाँ पे कल क्या साढ़े तीन हज़ार करोड़ से रिलेटेड बकाये से रिलेटेड क्या आउटकम निकल कर आएगा वो देखना बाकी है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़, फ्यूचर रिटेल यहाँ पे क्या करेगा, सुप्रीम कोर्ट को कहेगा कि हमें और थोड़ा टाइम दिया जाए साढ़े तीन हज़ार करोड़ से रिलेटेड, क्योंकि हम लोग यहाँ पे दूसरे केसेस में अटके हुए हैं फ्यूचर रिलायंस रिटेल अमेजॉन के साथ, एंड वो भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। कैसा प्रॉब्लम है? क्योंकि अमेजॉन ने हमारी डील रोकी एंड जिस बेसिस के ऊपर उन्होंने डील रोकी कि फ्यूचर कूपन के साथ हम लोगों ने यहाँ पे ऑलरेडी इन्वेस्ट किया था, वो अमेजॉन ने खुद खुद ही जो डील की थी वो भी प्रॉपर नहीं थी। बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स छुपाए गए थे and competition commission of India ने इस चीज़ों को यहाँ पे पकड़ा था एंड अमेजॉन को ज़बरदस्त फाइन भी यहाँ पे लगाया था। सो यहाँ पे अगर अमेजॉन केस हार जाता है फ्यूचर कूपन वाला, तो बाय डिफॉल्ट हम लोग यहाँ पे रिलायंस रिटेल वाली केस यहाँ पे जीत सकते हैं, बहुत ही ईजिली जीत सकते हैं। एंड अगर हम लोग रिलायंस रिटेल वाली केस जीत गए तो हम लोग बैंक्स का भी पैसा लौटा देंगे। सो अल्टीमेटली हम लोगों के पास एक ही ऑप्शन है कि आप हमें टाइम दीजिए, और हम लोग कुछ कर नहीं सकते क्योंकि पैसा तो अभी है ही नहीं। पूरा प्लानिंग किया गया था कि रिलायंस हमें पैसा देगा पच्चीस हज़ार करोड़, इससे ही ये सारी चीज़ें होने वाली थी। सो बैंक्स का अभी एक और कहना भी है कि देखिए हम लोगों को हमारे बिजनेस से मतलब है साढ़े तीन हज़ार करोड़ अगर नहीं आया तो हम हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स की तो धज्जियाँ उड़ जाएगी। तो एक काम कीजिए, फ्यूचर रिटेल इतना बड़ा बिजनेस है तो आपके छोटा बिजनेस भी है, स्टोर्स भी है, उसको बेच दीजिए और हम लोगों का तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार करोड़ लौटा दीजिए। तो ये भी एक हम लोगों को चीज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन वाला स्टेज यहाँ पे क्रिएट हो चुका है एंड कल के दिन देखना है कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट इससे रिलेटेड क्या फैसला यहाँ पे सुनाता है। दोस्तों उसी के साथ साथ अमेजॉन यहाँ पे क्या एक्ट कर रहा है कि वो फ्यूचर रिटेल के साथ खड़ा है करके। तो फ्यूचर रिटेल ने भी एक अमेजॉन को बोला है कि देखिए हम लोगों को तीन साढ़े तीन हज़ार करोड़ की ज़रूरत है क्योंकि ऑब्वियसली बैंक्स को पैसा देना है, अमेजॉन हमें लोन दीजिए। अमेजॉन के ही पास लोन मांग लिए तो अमेजॉन ने इससे रिलेटेड कोई रिस्पॉन्स दिया नहीं, दूसरा रिस्पॉन्स दिया अमेजॉन ने। अमेजॉन ने कहा कि हमारी एक दूसरी कंपनी है, दूसरी कंपनी मतलब एक उन्होंने सजेशन दिया है कि ये कंपनी आपको पैसा देगी करके। तो फ्यूचर रिटेल भी क्या हो गया, खुश हो गया, चलो पैसा यहाँ पे आ रहा है। तो कितना पैसा दे रहा है? तो दोस्तों वो दे रहे हैं सात हज़ार करोड़। पच्चीस हज़ार करोड़ रिलायंस देने के लिए तैयार था और अमेजॉन जिस कंपनी के थ्रू कह रहा है कि फ्यूचर रिटेल में आप पैसा डालेंगे वो सिर्फ सात हज़ार करोड़ डालेगी, मतलब इनडायरेक्टली यहाँ पे फ्यूचर रिटेल ना ही बोलेगा। तो ये इस तरीके का केस इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेट यहाँ पे हो चुका है, वही इसका आउटकम हम लोग को कल यहाँ पे थोड़ा बहुत अपडेट देखने को मिलेगा, पूरा आउटकम तो नहीं आ-, नहीं आएगा। तो कल हम लोगों ने इसके ऊपर फोकस रखना है। अभी मुझे पता है कि यहाँ पे मैं जो चीज़ें आपको बता रहा हूँ बहुत सारे लोगों को सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही समझा होगा, इनफैक्ट बहुत सारे लोगों को इससे भी कम समझा होगा। अभी मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल के हेडलाइंस दिखाऊंगा तो आप लोगों को अभी पूरा खेल समझ में आएगा, क्योंकि सेकंड टाइम आप लोग इन चीज़ों को यहाँ पे सुन रहे होंगे। तो ठीक है दोस्तों, अभी वापस हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। अभी मैं थोड़ा फास्ट जाऊंगा तो आपको समझ में आएगा वही चीज़ें जो मैंने आप लोगों को कहा था कि ये देखिए फ्यूचर रिटेल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को पेमेंट करना था यहाँ पे, आप सभी लोगों को पता है उन्होंने यहाँ पे पेमेंट नहीं किया है।
तो यहाँ पे अभी फिलहाल कौन सा खतरा मंडरा रहा है, नॉन परफॉर्मिंग लोन या फिर नॉन परफॉर्मिंग असेट बैंक्स को यहाँ पे दिखाना पड़ सकता है, क्योंकि अ, मतलब ये बोला है उन्होंने if the payment does not come through during the grace period that end of thirty January, thirty मतलब आज तो छुट्टी है, कल, कल की डेट पकड़ लेना थर्टी फर्स्ट जनवरी, सो उसको एनपीए दिखाना पड़ेगा। और बैंक्स इसके लिए रेडी नहीं है, एनपीए आ गए तो उनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स खराब हो जाएंगे। तो बैंक्स यहाँ पे क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं फिलहाल, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो कह रहे हैं कि चलो सेल कर दो फ्यूचर रिटेल का जो छोटा सा स्टोर्स है और तीन हज़ार करोड़ हमारा बका है वो वापस हम लोगों को कर दो। एंड अगर यहाँ पे एनपीए अगर घोषित हो जाता है, अगर आप लोग यहाँ पे नहीं दे रहे हो तो हमें क्या करना पड़ेगा, इंसॉल्वेंसी नोटिस यहाँ पे फाइल करनी पड़ेगी। तो इसके चलते भी आप देख सकते हैं Future Retail move Supreme Court on lenders मतलब बैंक्स इंसॉल्वेंसी नोटिस कि इस कंपनी को बंद कर दो करके। तो फ्यूचर रिटेल सुप्रीम कोर्ट में क्यों भागा है, मतलब गया है, इसीलिए गया है कि देखिए हम लोगों का कोई उद्देश्य नहीं है इनका पैसा डुबाना, बट हम लोग भी फंसे हुए हैं। वो पच्चीस हज़ार करोड़ वाली जो केस है वो भी वो सुप्रीम कोर्ट के सामने यहाँ पे बता देंगे। ये देखिए उस केस का ये पूरा ड्राफ्ट है दोस्तों, मतलब एक ओवरव्यू आप देख सकते हैं to save the twenty five thousand jobs. तो वो बता देंगे, देखिए हमारे बारह सौ स्टोर्स है, लगभग तीन सौ से चार सौ सिटीज़ में हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। कोर्ट को बता देंगे, ये देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है। ये भी कहेंगे देखिए पाँच हज़ार करोड़ देना है ना, छब्बीस बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से हम लोग ज़रूर दे देंगे, बट कैसे, रिलायंस रिटेल के साथ जो डील होगी, रिस्ट्रक्चरिंग होगा, उसके हिसाब से हम लोग पे कर देंगे। एंड इसके चलते पच्चीस हज़ार करोड़ का पैसा यहाँ पे आने वाला है। सो, इसी के ऊपर हम लोग यहाँ पे रुके हुए, तो इसीलिए बैंक्स ने भी थोड़ा सा पेशेंस दिखाना चाहिए, क्योंकि पच्चीस हज़ार एम्प्लॉयज़ भी यहाँ पे इन स्टोर्स में काम करते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कोर्ट के सामने यहाँ पे रखा जाएगा, तो कोर्ट इस पॉइंट को भी ज़रूर यहाँ पे फोकस करेगा ही करेगा। तो इसीलिए यहाँ पे बार-बार जो प्रेशर किया जा रहा है कि साढ़े तीन हज़ार करोड़ हमें चाहिए चाहिए, वरना हम लोग एनपीए घोषित यहाँ पे कर सकते हैं, तो ये कल के दिन के हिसाब से हम लोग को वो सारी चीज़ें देखनी है। एंड जैसे मैंने कहा कि साढ़े तीन हज़ार करोड़ की रिक्वायरमेंट है ना, तो फ्यूचर रिटेल्स नहीं, देखिए क्या लिखा, देखो Future Retail want three thousand five hundred crore long term loan from Amazon, कि चलो आप हमें पैसा दे दो, कि आप कह रहे हैं ना कि आप हमारे पार्टनर्स हो, तो ये साढ़े तीन हज़ार करोड़ वो बैंक्स को देने वाले थे। एंड मतलब सब कुछ मामला और भी ठंडा हो जाता, बट अमेजॉन ने ऐसा कुछ तो किया नहीं। अमेजॉन ने दूसरा प्रस्ताव रख दिया, कौन सा वाला, समारा कैपिटल का नाम यहाँ पे आगे किया अमेजॉन ने, किसके हिसाब से, to invest seven thousand crore in a Future Retail, ऐसे कंपनी में जहाँ पे रिलायंस की अगर मैं बात करूँ जो पच्चीस हज़ार करोड़ का डील से रिलेटेड यहाँ पे तैयार है। तो इतना ज़बरदस्त कॉम्प्लिकेटेड केस यहाँ पे बन चुका है। एंड कल के दिन अभी देखना है कि यहाँ पे क्या आउटकम निकल कर आता है। मुझे ऐसा लगता है कि शायद से ये जो फ्यूचर रिटेल से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो क्या कर सकते हैं, सी का extension to make three thousand five hundred crore का अगर हम लोग लोन की बात करें तो कल के दिन की बात करें तो बैंक्स तो यही कहेंगे कि चलो इसको बंद कर दो करके, ये कंपनी अभी कुछ काम की नहीं, हमारा पैसा तो दे नहीं रहे। एंड यहाँ पे फ्यूचर रिटेल यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को ये बताएगा कि देखिए हम ऐसे ऐसे सिचुएशन में फंसे हुए, थोड़ा सा एक्सटेंशन भी दे दो अगर डील हम लोगों की परफेक्टली, अगर वहाँ पे अमेजॉन केस हार गया, वो फ्यूचर कूपन का प्रॉपरली सब कुछ दी एंड हो गया, तो फिर वो रिलायंस रिटेल के साथ भी इजीली डील कर लेंगे, क्योंकि वही केसेस से रिलेटेड फ्यूचर कूपन के साथ उन्होंने डील किया था अमेजोन ने, इसी से रिलेटेड उनका आगे का पूरा प्लान यहाँ पे रुका हुआ था। तो इतना ज़बरदस्त कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो नो डाउट देख लेते हैं अभी कल के दिन क्या आउटकम निकल कर यहाँ पे आता है। थोड़ा सा डिफिकल्ट था वीडियो समझना, जैसे मैंने कहा इधर से उधर वाली बातें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी, बट इतना ही कहना चाहूँगा, थोड़ा बहुत भी अगर आपको कुछ समझ में आया होगा तो चाहो तो इस वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। तो देख लेते हैं फ्यूचर रिटेल कल से रिलेटेड क्या यहाँ पे हम लोग को चीज़ें देखने को मिलती है। मुझे ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट शायद से कोई बंद भी तो डायरेक्टली तो लगता है नहीं, थोड़ा सा एक्सटेंशन की बातें यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि उनके पास भी देखा गया तो एक केस में अटके हुए उसका रेफरेंस तो ज़रूर यहाँ पे रहने वाला है। बट बहुत ही ज़्यादा मतलब जो कंपनी अपने सर्वाइवल के लिए फाइट करती है उसको कभी भी एज ए इन्वेस्टमेंट नहीं समझना चाहिए, जो कि बहुत सारे लोग यहाँ पे समझ रहे थे। एंड अभी आप देख सकते हो कि लगभग एक साल की अगर हम लोग बात करें पूरी तरीके से वो अटके हुए हैं। पाँच साल की भी अगर बात करें तो ये देखिए यहाँ से जब वो क्रैश हुआ था वो पूरी तरीके से अभी फंस चुके हैं। सो देख लेते हैं इसका आउटकम क्या रहेगा। आशा करता हूँ आपको ये थोड़ा सा डिफिकल्ट था टॉपिक, फिर भी समझ में आएगा तो ज़रूर चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।